हेलो बच्चों, आज हम शुरू करेंगे कक्षा छह हिंदी मतलब वसंत भाग एक का पाठ एक, वह चिड़िया जो की प्रश्नोत्तरी। बच्चों, आपने इस पाठ को पढ़ लिया है और इसके शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर भी कर लिए हैं, तो आपको ये Quiz करने में बहुत ही आनंद आएगा। लेकिन अगर आपने इस पाठ को नहीं पढ़ा है, इसके प्रश्न उत्तर आपने नहीं किए हैं, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्नोत्तरी। यहाँ आप अपने उत्तर नोट करते जाइएगा और वीडियो के एंड में आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। पहला प्रश्न हमारा है, वह चिड़िया जो कविता के कवि कौन है? ऑप्शंस हैं आपके A Jaishankar Prasad, B Kedarnath Agarwal, C Krishna Sobti और डी सूर्यकांत त्रिपाठी, मतलब कि निराला। अपना उत्तर नोट करिए। वीडियो को पॉज करके आप अपना उत्तर नोट करते जाइएगा और अगले प्रश्न पर अब हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, चिड़िया की आवाज कैसी है? ऑप्शन है आपके ए कठोर, बी कर्कश, सी ऊंची या डी मधुर। चिड़िया की कैसी आवाज है? आपने उत्तर नोट कर लिया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या तीन, केदारनाथ अग्रवाल का जन्म कब हुआ? ऑप्शंस हैं ए सन 1960 में, बी सन 1911 में, सी सन 1917 में और डी सन 1965 में। वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, उत्तर को ध्यान से नोट करिए और अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। केदारनाथ अग्रवाल की रचना कौन सी है? ऑप्शंस हैं ए नींद के बादल, बी युग की गंगा, सी लोक तथा आलोक और डी उपर्युक्त सभी। आपने उत्तर नोट कर लिया होगा। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पांच, चिड़िया किसके दानों को रुचिपूर्वक खाती है? ए मक्का, बी जुंडी, सी भिंडी या डी चना। बच्चों, अगर आपने इसके वीडियो के प्रश्न उत्तर नहीं देखे हैं, शब्दार्थ आपको चाहिए तो आपको SS Kota classes मतलब इसी चैनल पर इसके शब्दार्थ, कविता का पूरा अर्थ और प्रश्नोत्तर सभी मिलेंगे। तो अगर आपने इस वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि न्यू वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें।
अब बारी है प्रश्न संख्या छह की। केदारनाथ अग्रवाल का जन्म कहाँ हुआ? A Uttar Pradesh, B Delhi, C Haryana या डी बिहार। वीडियो को पॉज करिए और उत्तर को नोट करिए। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात। हमारा सातवां प्रश्न है, कविता में कैसे पंखों वाली एक सुंदर चिड़िया का वर्णन किया गया है? ऑप्शंस हैं ए लाल, बी सफेद, सी नीले और डी पीले। कविता के जो चिड़िया है, सुंदर चिड़िया, उसके पंखों का कैसा रंग है? चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। वह चिड़िया जो कविता में जुंडी का क्या अर्थ है? ऑप्शंस हैं ए बाग बगीचा, बी नदी का जल, सी जौ और बाजरे की बालियां या डी एक छोटा पौधा। जुंडी का अर्थ क्या है? आपने उत्तर नोट कर लिया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। जुंडी के दाने कैसे होते हैं? ऑप्शंस हैं ए दूध भरे, बी पानी भरे, सी कठोर या डी मृदुल। किस तरह के होते हैं जुंडी के दाने? अपने उत्तर बच्चों नोट करते जाइए और वीडियो के एंड में आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे, तो आप उन्हें चेक करिएगा। प्रश्न संख्या दस, चिड़िया को किससे बहुत प्यार है? ए अनाज के दानों से, बी वन तथा बाग बगीचों से, सी नदी के जल से या डी उपर्युक्त सभी से। मतलब कि अनाज के दाने, वन, बाग बगीचे और नदी का जल। अगला प्रश्न है, वह चिड़िया जो कविता में किसका वर्णन किया गया है? ऑप्शंस हैं ए कबूतर, बी सुंदर चिड़िया, सी मैना या डी बाज। किसका वर्णन किया है? उत्तर नोट करिए और बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। चिड़िया अपनी चोंच से किसके दाने तोड़ती है? ऑप्शंस है ए ज्वार, बी मक्का, सी जुंडी या डी भिंडी। उत्तर आपने नोट कर लिया होगा। प्रश्न संख्या तेरह, चिड़िया किसकी खातिर गाना गाती है? ऑप्शंस हैं ए अन्न, बी पानी, सी जुंडी या डी बूढ़े वन बाबा। अगर आपने पाठ को ध्यान से पढ़ा है तो आप सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत आसानी से दे पाएंगे। चलिए हमारा चौदहवां प्रश्न है, विजन का क्या अर्थ है? ए पृथ्वी, बी आकाश, सी वायु या डी तालाब। अगला प्रश्न है, वह छोटी चिड़िया कैसी है? ऑप्शंस हैं ए संतोषी, बी गर्बीली, सी ए व बी दोनों या डी इनमें से कोई नहीं।
प्रश्न संख्या 16 है, चोंच मारकर नदी के जल पर कौन चढ़ी? ऑप्शंस हैं ए चिड़िया, बी नदी, सी लड़की या डी मैना। कौन चढ़ी थी चोंच मारकर नदी के जल पर? उत्तर नोट करिए और बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। कवि ने छोटी मुंह बोली किसे कहा है? ऑप्शंस हैं ए मैना को, बी लड़की को, सी चिड़िया को या डी नदी को। वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, उत्तर नोट करिए। अगला प्रश्न है, जल का मोती कौन ले आती है? ऑप्शंस हैं ए चिड़िया, बी नदी, सी लड़की या डी मैना। प्रश्न संख्या 19, गर्बीली का क्या अर्थ है? ऑप्शंस हैं ए संतोष रखने वाली, बी गर्व से युक्त, सी मीठी आवाज या डी इनमें से कोई नहीं। गर्बीली का आपसे अर्थ पूछा है। प्रश्न संख्या 20, चिड़िया किसका दिल टटोलकर जल का मोती ले आती है? ऑप्शंस हैं ए मोर, बी लड़की, सी नदी या डी मैना। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत कविता में चिड़िया की क्या विशेषता बताई गई है? ऑप्शंस हैं ए छोटी, बी संतोषी, सी गर्वीली या डी उपर्युक्त सभी। प्रश्न संख्या 22, वह चिड़िया जो कविता में मुझे शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं ए नदी, बी चिड़िया, सी लड़की या डी मैना। अगला प्रश्न है, चिड़िया क्या खोलकर मधुर स्वर में गाती है? ऑप्शंस हैं ए कंठ, बी पंख, सी सोच या डी चोच। अपने उत्तर को ध्यान से नोट करते जाइए। वीडियो के एंड में आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे, आप उन्हें चेक कर सकते हैं। हमारा अंतिम प्रश्न है, चिड़िया क्या उंडेल कर गा लेती है? ऑप्शंस हैं ए दूध, बी रस, सी पानी और डी धन। I hope आपने सभी प्रश्नों के उत्तर नोट कर लिए हैं। अब बारी है अपने उत्तर को चेक करने की, तो चलिए चेक कर लेते हैं।
प्रश्न संख्या एक का सही उत्तर है बी केदारनाथ अग्रवाल। प्रश्न संख्या दो का सही उत्तर है डी मधुर। तीसरे प्रश्न का सही उत्तर है बी सन 1911। चौथे प्रश्न का सही उत्तर है डी उपर्युक्त सभी। प्रश्न संख्या पांच का सही उत्तर है बी जुंडी। छठे प्रश्न का सही उत्तर है ए उत्तर प्रदेश और सातवें प्रश्न का सही उत्तर है सी नीले। प्रश्न संख्या आठ का सही उत्तर है सी जौ और बाजरे की बालियां। प्रश्न संख्या नौ का सही उत्तर है ए दूध भरे। दसवें प्रश्न का सही उत्तर है डी उपर्युक्त सभी। प्रश्न संख्या ग्यारह का सही उत्तर है बी सुंदर चिड़िया। बारहवें प्रश्न का सही उत्तर है सी जुंडी। तेरहवें प्रश्न का सही उत्तर है डी बूढ़े वन बाबा। और प्रश्न संख्या चौदह का सही उत्तर है बी आकाश। प्रश्न संख्या पंद्रह का सही उत्तर है सी ए व बी दोनों। प्रश्न संख्या सोलह का सही उत्तर है ए चिड़िया। सत्रहवें प्रश्न का सही उत्तर है सी चिड़िया को। अठारहवें प्रश्न का सही उत्तर है ए चिड़िया। उन्नीसवें प्रश्न का सही उत्तर है बी गर्व से युक्त। बीसवें प्रश्न का सही उत्तर है सी नदी। इक्कीसवें प्रश्न का सही उत्तर है डी उपर्युक्त सभी। प्रश्न संख्या बाईस का सही उत्तर है बी चिड़िया। तेईसवें प्रश्न का सही उत्तर है ए कंठ। और प्रश्न संख्या चौबीस का सही उत्तर है बी रस। बच्चों, आपने सभी उत्तर चेक कर लिए होंगे, आपके कितने उत्तर सही आए हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इसी तरह के और भी Quiz से अपडेट होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.